Hello students, welcome to JEEtpoint. Last class में हमने फंक्शन डिस्कस किया था। अब let's move on. Today we'll discuss some basic functions and their graphs. देखिए देखिए फंक्शंस अगर मैं बात करूं, फंक्शंस ब्रॉडली टू टाइप्स के होते हैं, algebraic and non algebraic. Non algebraic को ही कहते हैं हम ट्रांसीडेंटल, जैसा कि आप देख सकते हैं लिखा हुआ है ट्रांसीडेंटल, सॉरी नॉन एल्जेब्रिक लिखना था यहाँ, ट्रांसीडेंटल नॉन एल्जेब्रिक, ट्रांसीडेंटल को ही कहते हैं non algebraic. Functions basically two types के होते हैं, algebraic and non algebraic. Okay, और फिर एल्जेब्रिक फंक्शन को फर्दर फोर पार्ट्स में ब्रेक कर रखा है और ट्रांसीडेंटल फंक्शंस को फाइव पार्ट्स में ब्रेक कर रखा है। फर्दर एल्जेब्रिक फंक्शन में ये जो दिख रहा है आपको पीस वाइज डिफाइंड, इसके फिर फाइव फंक्शंस हैं। ओके, तो सारा मैं अभी आपसे डिस्कस नहीं करूंगा। Let's take one by one, else you will feel else you will feel little bit awkward. So let's discuss in algebraic function first, polynomial function. Okay. जब ये कंप्लीट हो जाएगा, एल्जेब्रिक मान लीजिए कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद हम मूव ऑन करेंगे ट्रांसीडेंटल फंक्शंस पे। जब हम इंडिविजुअल करेंगे ट्रांसीडेंटल फंक्शंस तो सारे अलग-अलग डील करेंगे, rather than taking the rather than taking the names of all these functions right now, we'll be doing when when we will be taking this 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 type of function. Okay, let's see. Algebraic function में सबसे पहले polynomial function देखते हैं। एल्जेब्रिक फंक्शंस में सबसे पहले polynomial functions देखते हैं क्या होता है। Polynomial functions. अब देखिए, जैसा कि आपको पहले से पता है, polynomial के बारे में आपको पता होगा, आपने पहले स्मॉलर क्लासेस में भी polynomial के बारे में पढ़ा होगा। अगर मैं आपसे बोलूं कि what is a polynomial of degree two called, जैसे कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन ले लेते हैं, कोई भी एक ले लेते हैं, मान लीजिए आपको ऐसा दे रखा है टू एक्स प्लस थ्री, तो इसको आप क्या कहेंगे, क्या ये polynomial है, नहीं है, है तो क्यों? देखिए इसको मैं बोलूंगा it is a linear polynomial, linear polynomial. Just like हमने जैसे कि मान लीजिए लीनियर एक्सप्रेशन करा था, क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन करा था, सिमिलर टू that, बिल्कुल उसके सिमिलर ही लीनियर polynomial हो जाएगा ये। अगर मैं आपसे बोलूं two x square plus three x plus four, ये क्या होगा, ये क्वाड्रेटिक polynomial हो जाएगा।
quadratic polynomial. Okay, अच्छा इसको मैं क्वाड्रेटिक क्यों बोल रहा हूँ, देखिए इसमें जो भी वेरिएबल इन्वॉल्व है उसकी हाईएस्ट पावर क्या है, तो इसको बोलूँगा मैं क्वाड्रेटिक polynomial. और इसमें जो वेरिएबल इन्वॉल्व था एक्स की हाईएस्ट पावर क्या है, वन, तो then this is a this is a linear polynomial. अच्छा ये दो तो पहले से पता थे आपको, मैं एक एग्जांपल और लेता हूँ। मान लीजिए ये दे रखा है आपको x raise to power three by two plus x square plus x plus one. क्या इसको आप polynomial बोलेंगे? ये polynomial नहीं होता। सारे के सारे जितने भी एक्सप्रेशंस आपको, जितने भी एक्सप्रेशंस हैं सारे के सारे polynomial नहीं होते। Polynomial में ये जो पावर है आपकी, ये जो पावर है ये होनी चाहिए, ये होल नंबर में होनी चाहिए। This exponent three by two is not a whole number, तो ये polynomial नहीं होगा। अब बात करते हैं polynomial. ये तो ऐसे तो मैं अगर लिखने, अगर मैं लिखते रहूँ तो बहुत सारे एक्सप्रेशंस हो जाएँगे। इन जनरल एक एक्सप्रेशन लिखते हैं जो polynomial जिसमें सब कुछ कवर हो जाए। देखिए मान लीजिए कोई भी एक्सप्रेशन इस फॉर्म में लिखा है, अगर a naught x n plus a one x n minus one plus and so on up to a n x naught, या तो ऐसा दिया, ऐसा दिया रहे आप, और a n x n plus x raise to power n plus one and so on plus a naught x naught. इन दोनों एक्सप्रेशंस को मैं polynomial बोलूँगा। These two expressions are called polynomial, are called polynomial of, are called polynomial, और इन दोनों में डिग्री क्या है, n। Are called polynomials of degree n. या तो आपको ऐसा दिख जाएगा या ऐसा, ऑफ डिग्री एन। इफ यहाँ पे जो ये एन है, पावर जो है x का जो एक्सपोनेंट है ये होल नंबर से बिलोंग करना चाहिए, और जितने भी ये coefficient हैं सारे के सारे आपके real नंबर से बिलोंग करने चाहिए। तो मैं बोलूँगा कि ऐसा कोई भी एक्सप्रेशन polynomial होगा। और देखिए जब मैं बात कर रहा हूँ polynomial of degree n, n तो यहाँ पे अगर मान लीजिए polynomial ऑफ डिग्री एन की बात कर रहा हूँ, मान लेते हैं polynomial ऑफ डिग्री थ्री मैं पहले लिख देता हूँ, थ्री नहीं, यहाँ पे ए कर लीजिए, रुकिए, मान लीजिए ये आपको दे रखा है a x cube plus b x square plus c x plus two. ये क्या है आपको दिख रहा है, it's a polynomial of degree three. कह सकते हैं अगर ए बी सी डी चारों के चारों रियल नंबर से बिलोंग करते हैं तो आप कह सकते हैं कि ये एक polynomial है थर्ड डिग्री का। ओके, अब आप, आप आपको पता है it's a third degree polynomial. Okay, अब इसे आप थर्ड डिग्री polynomial कह रहे हैं तो ये जो ए है, ए अगर ए जीरो हो जाए आपका तो polynomial की डिग्री क्या होगी? अगर आपका मान लीजिए ए जीरो हो जाए, b x square plus c x plus d equal to zero, अब जो डिग्री है polynomial की क्या हुई, टू। अब ये थर्ड डिग्री नहीं हुआ, तो जब आप थर्ड डिग्री कह रहे हैं तो यहाँ पे ए जो है आपका जीरो नहीं होना चाहिए। ओके, जैसा कि आपने क्वाड्रेटिक इक्वेशंस में भी देखा होगा, a not equal to zero, x square का कोफिशिएंट जिस डिग्री का polynomial होता है उसका coefficient highest, highest power variable की उसका जो भी कोफिशिएंट है वो जीरो नहीं होता। अगर उसको आप जीरो कर दें तो डिग्री कम हो जाती है। ओके, तो यहाँ पे इन दोनों को मैं polynomial ऑफ डिग्री एन बोलूंगा जब एन होल नंबर से बिलोंग कर रहा हूँ, सारे के सारे ए आई रियल नंबर से बिलोंग कर रहे हैं, और इस वाले के लिए a not equal to zero, अगर एक्सप्रेशन ऐसा लिखा है तो a n is not equal to zero. Okay, अगर ये दोनों जीरो हो जाएंगे तो डिग्री एक कम हो जाएगी। I will call this the remaining expression as a polynomial of degree n minus 1, provided a1 should also be 0 and in this case a n minus 1 should be should not be equal to 0. Okay, यहाँ पे भी not equal to 0. Okay, I hope आपको polynomial समझ में आया होगा क्या होता है। सिमिलरली, बिल्कुल बिल्कुल सिमिलरली polynomial functions भी होता है। देखिए ये तो polynomial है, अगर मैं बोलूं कि ये सेम एक्सप्रेशन, ये सेम एक्सप्रेशन इसमें, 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 इसको मैं मान लीजिए एक्सप्रेशन है, इसको मैं ले लेता हूं this equal to f of x, तो ये फंक्शन बन गया polynomial function. Polynomial function involving variable x. यहाँ पे आप x, x की जगह कुछ भी रख दें, डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू जाएगी। सपोज x इक्वल टू वन पे इस एक्सप्रेशन का, इस एक्सप्रेशन की कोई वैल्यू आई, x इक्वल टू टू पे डिफरेंट वैल्यू आएगी, तो ये polynomial function बन जाएगा। इसको मैं कह सकता हूँ it's a polynomial function in x. Okay, so polynomial और polynomial function में ज्यादा अंतर नहीं है। polynomial क्या है, जस्ट एक एक्सप्रेशन, और उसको आप मान लीजिए किसी भी, उसको आप इस, ये जो एक्सप्रेशन है इसमें जो भी वेरिएबल है, इसमें जो भी वेरिएबल है उसको आप as a function of x ले लें तो ये polynomial function बन जाता है। या आप इसको ले सकते हैं equal to y, y also, y equal to this, इसको आप कहेंगे polynomial function. ओके।
कुछ, कुछ फंक्शंस देख लेते हैं, polynomial functions, some basic polynomial functions like मान लीजिए y इक्वल टू एक्स, इसका ग्राफ आपको पता होगा y इक्वल टू एक्स, इसका ग्राफ क्या हो जाएगा ऐसा। अगर मैं y इक्वल टू माइनस एक्स की बात करता हूं तो, तो इसका ग्राफ कैसा हो जाएगा, देखिए इसका ग्राफ हो जाएगा ऐसा। ओके, बाकी क्वाड्रेटिक polynomials जो है वो हम थोड़ा सा आगे, आगे डिस्कस करेंगे। पैराबोला होता है, चारों टाइप के पैराबोलास हम डिस्कस करेंगे सेपरेटली, वो मैं अभी यहाँ पे नहीं बता रहा। ओके, लेट्स मूव ऑन। देखिए नेक्स्ट जो है इसके बाद polynomials के बाद that is rational function. Algebraic function में next, next type of function जो हमें डिस्कस करना है दैट इज rational function. अब देखिए rational function होता क्या है, आपको मैंने polynomial बताया। rational function होता क्या है, एक polynomial function को दूसरे polynomial function से अगर आप divide कर देते हैं, इसी को कहते हैं rational function. Rational function में होता क्या है, ये जो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर होते हैं ये दोनों के दोनों क्या होते हैं, polynomials. polynomials. अब देखिए इसको मैं बोलूंगा rational function. अब क्योंकि इसमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों इन्वॉल्व हैं, देखिए नीचे जो डिनोमिनेटर है आपका क्यू एक्स, ये क्या है, एक polynomial है। अगर डिनोमिनेटर आपका, अगर मैं नंबर्स की ही बात करता हूं, अगर आपका डिनोमिनेटर जीरो हो जाता है तो वो फ्रैक्शन डिफाइन नहीं होता, नंबर डिफाइन नहीं होता। सिमिलरली, सिमिलरली इस केस में ये क्यू एक्स क्या है, नंबर नहीं है, इट्स अ polynomial. अगर क्यू एक्स जीरो polynomial हो जाए, नंबर वाली जीरो की नहीं बात कर रहा मैं, देखिए क्यू एक्स यहाँ पे अगर जीरो polynomial के इक्वल है या जीरो polynomial हो जाए तो ये जो rational function है आपका एफ एक्स, ये डिफाइन नहीं होगा, will not be defined. If qx is, is equal to a zero polynomial, then fx will not be defined. यहाँ पे ध्यान देना, ये जीरो, ये वाला जीरो नहीं है, ये वाला जीरो नहीं है, ये यहाँ पे जीरो polynomial होगा। ओके, तो इस फंक्शन को डिफाइन होने के लिए जो भी आपका polynomial function डिनोमिनेटर में है ये जीरो polynomial के इक्वल नहीं होना चाहिए। This should not be equal to a zero polynomial. ये नंबर वाला जीरो नहीं है, जीरो polynomial है। ओके, अब देखिए कुछ हमारे पास standard rational fraction rational functions हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे, उनके ग्राफ्स डिस्कस करेंगे, हम उन फंक्शंस के डोमेन एंड रेंज भी डिस्कस करेंगे। देखिए, अगर मैं बात करूं ऑन द होल सारे के सारे रैशनल फंक्शंस का ग्राफ और डोमेन रेंज डिस्कस करना या, या देखना पॉसिबल नहीं है। तो कुछ स्टैंडर्ड हमारे पास रैशनल फंक्शंस हैं, उनको हम देखते हैं सेपरेटली। ओके, सारे के सारे रैशनल फंक्शंस का ग्राफ बनाना भी पॉसिबल नहीं है, अगर बनाएंगे भी आप तो कुछ में टाइम लगेगा, कुछ में बहुत टाइम लगेगा। कुछ स्टैंडर्ड है हमारे पास, वो देखते हैं। देखिए देखिए सबसे पहला function graph of rational function में सबसे पहला graph of one by x, y equal to one by x, इसको मैं सेपरेटली बताता हूं आपको। देखिए y equal to one by x. अब जैसा कि हमने रैशनल फंक्शन में देखा था, इसमें जो डिनोमिनेटर है, डिनोमिनेटर में जो polynomial है वो जीरो polynomial के इक्वल नहीं होना चाहिए। देखिए यहाँ पे डिनोमिनेटर में क्या है, x। तो सबसे पहले x not equal to zero, okay, else this function will not be defined. X not equal to x zero के इक्वल नहीं होना चाहिए। तो बात कर लेते हैं अब जिन पॉइंट्स पे, जिन पॉइंट्स पे ये फंक्शन डिफाइंड है, या मैं बोलूं कि जिन पॉइंट्स पे ये फंक्शन, जिन पॉइंट्स पे ये फंक्शन डिफाइंड है, सिर्फ उसी रीजन में इसका ग्राफ बनेगा। या मैं अगर आपसे बोलूं x की वो वैल्यूज जिनके लिए, जिनके लिए ये फंक्शन डिफाइंड है, उन्हीं उसी रीजन में या उसी पॉइंट्स के अराउंड इसका ग्राफ आप बना सकते हैं। जैसा कि देखिए x equal to, x equal to zero के लिए फंक्शन डिफाइंड नहीं है, तो x equal to zero के लिए कोई वैल्यू भी नहीं देगा फंक्शन, उस पॉइंट पे इसका ग्राफ भी नहीं बन सकता उन पॉइंट्स पे जिन पॉइंट्स पे फंक्शन डिफाइंड नहीं है, जो वैल्यूज ये नहीं ले सकते। ओके, अब देखिए ग्राफ बनाने के लिए आप क्या करते हैं, पॉइंट लेते हैं सिंपल, मान लेता हूं x equal to one, x equal to one अगर मैंने रखा तो y मेरा क्या आ रहा है, वन के इक्वल। मान लीजिए x equal to to रखिए आप, y क्या आ जाएगा, वन बाई टू। अच्छा ये तो मैं पॉजिटिव वैल्यूज ले रहा हूँ, नेगेटिव वैल्यू ले लीजिए। X equal to minus one पे y equal to minus one, x equal to minus two पे y equal to minus one by two. तो हमारे पास चार पॉइंट मिल गए, इन चारों पॉइंट्स को प्लॉट कर लेते हैं ग्राफ में। देखिए ये आपका x axis and this is your y axis. Okay, देखिए पहला पॉइंट क्या था हमारे पास, वन कॉमा वन, इसको प्लॉट करते हैं। देखिए लेट्स से यहाँ पे वन है, यहाँ पे वन होगा, वन कॉमा वन, ये पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट था हमारे पास, x को जब आप टू पुट कर रहे थे तो फंक्शन की वैल्यू वन बाई टू आ रही थी। देखिए ये पॉइंट ये हो जाएगा वन बाई टू, तो ये पॉइंट हो जाएगा आपका ये समथिंग दिस। ओके, और अगर आप x को हाफ पुट करते हैं यहाँ पे देखिए, तो यहाँ से y क्या आएगा टू। ओके, देखिए x अगर आपका हाफ है, यहाँ पे मैं हाफ डिनोट कर देता हूँ, तो फंक्शन वैल्यू ले रहा है टू, हाफ के करस्पॉन्डिंग ये। ओके, आप देख सकते हैं ये ग्राफ बन रहा है समथिंग लाइक दिस। और अगर मान लीजिए x आपका इन्फिनिटी के इक्वल हो गया, बहुत ही लार्ज है आपका, तो y क्या होगा, y जीरो को टेंड करेगा, तो ग्राफ जो है ना आपका ऐसा बनेगा, देखिए ऐसा ऐसा, और जब आपका ऐसा ये ग्राफ बन गया आपका। अब जब x नेगेटिव है, नेगेटिव में देख लेते हैं, देखिए यहाँ पे x equal to minus one, y equal to minus one, तो ये पॉइंट आ जाएगा। ओके, और जब आप x को, x को माइनस टू रखते हैं तो y आ जाएगा माइनस हाफ, इस केस में आपका पॉइंट ये हो जाएगा। और जब आप x को ही माइनस हाफ रख लेते हैं, x को मान लीजिए माइनस हाफ, तो आपका जो पॉइंट आ जाएगा ये आ जाएगा टू। x जब माइनस हाफ होगा तो इसके करस्पॉन्डिंग, सॉरी y जब माइनस हाफ हो जाएगा इसके करस्पॉन्डिंग आ जाएगा x माइनस टू, तो यहाँ पे ग्राफ ऐसा बनेगा ऐसा। ओके, आप देख सकते हैं इस फंक्शन का ग्राफ। ओके, अब हम बात करते हैं, ये तो हमने ग्राफ बना लिया पॉइंट्स प्लॉट करके, अब हम बात करते हैं इस फंक्शन के डोमेन एंड रेंज के बारे में। जैसा कि आपको मैंने बताया था डोमेन होता क्या है, डोमेन होता क्या है, अभी तक आपने, आपने यही देखा कि डोमेन पहले सेट में जितने भी एलिमेंट्स होते हैं उनको हम डोमेन कहते हैं। ओके, डोमेन कहते तो हैं, लेकिन या आप कह सकते हैं कि x की वो वैल्यूज जिनके लिए फंक्शन डिफाइंड है, या x की वो वैल्यूज जो मैं इस फंक्शन में पुट कर सकता हूं, वही सारी डोमेन फॉर्म होंगी, वही सारी डोमेन फॉर्म करेंगी। देखिए इस फंक्शन, ये जो फंक्शन है आपका x इक्वल टू जीरो पे डिफाइन नहीं है, बाकी आप x की कोई भी वैल्यू रख लीजिए, corresponding to every value of x, else x equal to zero, you will get a, you will get a, get a value of the function. Okay, तो डोमेन क्या आ जाएगा आपका, डोमेन क्या आ जाएगा, all real number minus zero. Okay, डोमेन आपका क्या आ जाएगा, all real minus x equal to zero. Okay, अच्छा ये तो मैं आपको फंक्शन, फंक्शन की डेफिनेशन से बता रहा हूं। अगर आपको, अगर आपको किसी फंक्शन का ग्राफ पता है, उससे डोमेन और रेंज कैसे निकालेंगे आप। मान लीजिए, मान लीजिए इसी फंक्शन की बात करता हूं, इसमें देखिए अगर आपको डोमेन निकालना है तो एक्स एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पे आप मिनिमम वैल्यू ले लीजिए और एक्स एक्सिस पे मैक्सिमम वैल्यू देखिए फंक्शन क्या ले सकता है। देखिए इस फंक्शन की बात करते हैं, देखिए एक्स एक्सिस पे मिनिमम वैल्यू क्या ले रहा है ये, माइनस इन्फिनिटी, माइनस इन्फिनिटी, और एक्स एक्सिस पे मैक्सिमम वैल्यू फंक्शन क्या ले सकता है, देखिए अगर मैं इधर देखता हूं तो प्लस इन्फिनिटी। इन दोनों वैल्यूज को एक इंटरवल के फॉर्म में लिख लीजिए, यही आपका डोमेन हो जाएगा। और बट वो पॉइंट्स आप उसमें से हटा देंगे जिन पॉइंट्स पे फंक्शन डिफाइंड नहीं है, यही आपका डोमेन हो जाएगा। देखिए जीरो पे डिफाइन नहीं था, जीरो को हटा दीजिए। अगर मैं इसको इंटरवल के फॉर्म में लिखता हूं minus infinity to infinity minus zero, यही आपका इस फंक्शन का क्या हो जाएगा, डोमेन। रिमेंबर डोमेन के लिए हम क्या देखते हैं, एक्स एक्सिस पे पॉइंट्स, एक्स एक्सिस पे मिनिमम वैल्यू क्या है, माइनस इन्फिनिटी, वाई एक्सिस पे minimum value plus infinity. Okay, after plotting the graph, या जब ग्राफ दे रखा है उसके बाद, पहले नहीं। इन दोनों वैल्यूज को आप एक इंटरवल के फॉर्म में लिख लीजिए। और अगर मान लीजिए फंक्शन कहीं पे ब्रेक हो रहा है, मान लीजिए जिस जिन पॉइंट्स पे फंक्शन डिफाइन नहीं है उन पॉइंट्स को रिमूव कर दीजिए, यही आपका डोमेन हो जाएगा। और अगर मैं सिमिलरली अगर मैं रेंज निकालना है मुझे तो मैं क्या करूंगा, मैं वाई एक्सिस पे देखूंगा मिनिमम वैल्यू फंक्शन क्या ले रहा है और मैक्सिमम वैल्यू क्या आ रही है फंक्शन की। देखिए वाई एक्सिस पे अगर मैं देखता हूं तो मिनिमम वैल्यू फंक्शन की क्या आ रही है, माइनस इन्फिनिटी, ग्राफ यहाँ पे जा रहा है, माइनस इन्फिनिटी के इक्वल हो सकता है। और अगर मैं वाई एक्सिस पे मैक्सिमम वैल्यू की बात करता हूं तो ये जो कर्व, ये जो कर्व है ऊपर जाएगा, ये प्लस इन्फिनिटी से माइनस इन्फिनिटी। और एक चीज और, ये जो फंक्शन है इसकी वैल्यू कभी भी जीरो नहीं होगी। आप देख सकते हैं y equal to one by x, अगर मैं y को जीरो रख देता हूं तो x की ऐसी कोई रियल वैल्यू नहीं, x की ऐसी कोई एग्जैक्ट वैल्यू, सॉरी, x की ऐसी कोई एग्जैक्ट वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करेगी जिसके लिए, जिसके लिए ये फंक्शन जीरो वैल्यू दे दे। ओके, इस फंक्शन का रेंज क्या आ जाएगा, रेंज में भी आप क्या करेंगे, आप देख सकते हैं रेंज क्या आ जाएगी इसकी, all real minus zero. Okay, I hope it's clear.
डोमेन के लिए हम क्या देखते हैं, एक्स एक्सिस पे मिनिमम वैल्यू और एक्स एक्सिस पे मैक्सिमम वैल्यू। इन दोनों वैल्यूज को आप एक इंटरवल के फॉर्म में लिख लीजिए और उन पॉइंट्स को आप रिमूव कर दें जिन पॉइंट्स पे फंक्शन डिफाइंड नहीं है। This will be your domain. Okay, और रेंज निकालने के लिए आप क्या करेंगे, वाई एक्सिस पे जो मिनिमम वैल्यू फंक्शन ले रहा है, ग्राफ में आपको दिख रही होगी जो मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू वाई एक्सिस पे जो फंक्शन की हो सकती है, इन दोनों पॉइंट्स को आप एक इंटरवल के फॉर्म में लिख दें, यही आपका रेंज हो जाएगा। ओके, आई होप आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट फंक्शन देखते हैं, नेक्स्ट रैशनल फंक्शन देखिए। नेक्स्ट जो फंक्शन है आपके पास that is y equal to one by x square. Okay, इसको डिस्कस करते हैं। देखिए second y equal to one by x square. अब ये जो फंक्शन है आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो जिस पॉइंट पे ये डिफाइन नहीं है उसको हटा दीजिए। X इक्वल टू जीरो पे डिफाइन नहीं है तो x not equal to zero पे ही डिफाइन होगा ये। ओके, और जिन पॉइंट्स पे डिफाइन होगा उन्हीं पॉइंट्स पे फंक्शन की वैल्यू मिलेगी, उन्हीं पॉइंट्स पे मैं ग्राफ बना सकता हूँ। ओके, देखिए अगर मैं इसमें भी वैल्यू रखते हैं, अगर मान लीजिए x इक्वल टू वन रखा मैंने, x इक्वल टू वन के करस्पॉन्डिंग फंक्शन की वैल्यू क्या आ रही है, y equal to one. X equal to two के करस्पॉन्डिंग फंक्शन क्या वैल्यू लेगा, one by four. Okay, negative में ले लें अगर तो x equal to minus one पे वैल्यू क्या मिलेगी फंक्शन की, y इक्वल टू वन। अगर मैं x equal to minus two put करता हूं तो फंक्शन की वैल्यू क्या मिली मुझे, वन बाय फोर। तो इन चारों पॉइंट्स को मैं मार्क कर देता हूं कार्टेशियन प्लेन में और इसका ग्राफ देखते हैं। देखिए ये है आपका x axis and this is your y axis. Okay, अब देखिए यहाँ पे पॉइंट्स मैंने क्या लिए थे, वन कॉमा वन, मार्क कर लेते हैं। देखिए this is your one and this is your one, ये पॉइंट हो गया। और जब आपका x टू के इक्वल था तो फंक्शन की वैल्यू आ रही थी आपके पास one by four, this is one by four, तो ये पॉइंट यहाँ पे होगा। ओके, और जब आपका x आपका जब वन बाय सॉरी x जब आपका वन बाई टू होगा तो फंक्शन की वैल्यू आ जाएगी फोर। देख सकते हैं आप, when x is equal to one by two तो इस फंक्शन की वैल्यू आएगी फोर। X जब वन बाई टू होगा तो फंक्शन की वैल्यू वन, यहाँ पे मान लेता हूं मैं कहीं पे होगा फोर। ओके, तो इसका ग्राफ देखिए ऐसा होगा।
something like this. Okay, और अगर मैं नेगेटिव वैल्यूज पुट करता हूं, माइनस वन पे फंक्शन की वैल्यू आ रही है वन। देखिए this is minus one, one पे फंक्शन वैल्यू ले रहा है वन। और अगर आप x equal to minus two रखते हैं तो फंक्शन की वैल्यू क्या आ रही है, x equal to minus minus two रखते हैं तो फंक्शन की वैल्यू आ रही है वन बाय फोर, तो माइनस टू के करस्पॉन्डिंग ये पॉइंट हो जाएगा आपका। ओके, और अगर आप x equal to minus one by two रखते हैं तो फंक्शन फिर से वैल्यू ले रहा है फोर। इसमें जो पॉइंट आएगा एक यहाँ एक यहाँ, ऐसा ग्राफ इसका ऐसा बनेगा। आप देख सकते हैं इस फंक्शन का जो ग्राफ है y axis के अबाउट सिमेट्रिक है, सिमेट्रिक है। आप देख सकते हैं जैसा y axis के लेफ्ट में ग्राफ है वैसा ही y axis के राइट में इस फंक्शन का ग्राफ है। ऐसे फंक्शन को हम कहते हैं इवन फंक्शन। इवन फंक्शन मैं देखिए ये जो फंक्शन है इसका ग्राफ, इस फंक्शन का जो ग्राफ है y axis के राइट में जैसा है y axis के लेफ्ट में भी ऐसा है। ऐसे फंक्शन को कहते हैं जो कि y axis के अबाउट सिमेट्रिक होते हैं, ऐसे फंक्शंस को कहते हैं हम even function. Symmetric about functions which are symmetric about y axis, ऐसे फंक्शन को कहते हैं इवन फंक्शन। या एक और डेफिनेशन है इवन फंक्शन की। इवन फंक्शन किसी भी फंक्शन में अगर आप, अगर आप किसी भी फंक्शन में अगर आप x की जगह माइनस एक्स रखें, देखिए x इक्वल टू वन रखा आपने, x इक्वल टू वन है, x की जगह अगर आप माइनस वन माइनस एक्स रखें और फंक्शन की वैल्यू अगर आपकी चेंज ना हो, ऐसे फंक्शन को कहते हैं इवन फंक्शन। मैंने आपको क्या बोला, फंक्शन में x की जगह माइनस एक्स रखें और फंक्शन की वैल्यू चेंज ना हो, ऐसे फंक्शन को कहते हैं हम इवन फंक्शन। या आप कह सकते हैं फंक्शंस, ऐसे फंक्शन जिनका ग्राफ y axis के अबाउट सिमेट्रिक हो, such functions we call as even function. देखिए तो ये क्या हो जाएगा, इवन फंक्शन। आप इसका एक्सप्रेशन भी देख सकते हैं। अगर यहाँ पे मैं x की जगह माइनस एक्स रख देता हूं तो बिल्कुल सेम आएगा, माइनस एक्स का होल स्क्वायर कितना होता है, एक्स स्क्वायर, तो ये एफ एक्स के इक्वल ही आ गया। इसको कहूंगा मैं इवन फंक्शन। अच्छा, ये तो हमने इवन की बात कर ली। अब इस फंक्शन के भी डोमेन और रेंज देखते हैं, डोमेन और रेंज क्या हो।
देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया था, किसी भी फंक्शन का अगर आपको ग्राफ पता है तो डोमेन कैसे देखेंगे आप? एक्स एक्सिस पे मिनिमम वैल्यू फंक्शन क्या ले सकता है, सॉरी ये माइनस इन्फिनिटी हो जाएगा। एक्स एक्सिस पे मैक्सिमम वैल्यू फंक्शन क्या ले सकता है, यहाँ से यहाँ तक एक्सटेंड होगा, दैट इज प्लस इन्फिनिटी। इन दोनों पॉइंट्स को एक इंटरवल के फॉर्म में लिख लीजिए और जिन पॉइंट्स पे फंक्शन डिफाइन नहीं है उनको रिमूव कर दें, यही आपका डोमेन हो जाएगा। इस केस में डोमेन क्या बोलूंगा मैं, what will be the domain of this function? Domain क्या आ जाएगा आपका, all real number minus जी। ओके, अगर मैं इसी फंक्शन के लिए, अगर इस फंक्शन के रेंज की बात करता हूं तो आप देख सकते हैं रेंज वाई एक्सिस पे मिनिमम वैल्यू फंक्शन क्या ले रहा है। देखिए अब मिनिमम वैल्यू देखिए, इस फंक्शन का जो भी ग्राफ है एक्स एक्सिस के ऊपर ही है ना, या मैं बोलूं कि ये जो फंक्शन है हमेशा जीरो से बड़ा है, पॉजिटिव है। इस फंक्शन का रेंज क्या आ जाएगा और वाई एक्सिस पे मैक्सिमम वैल्यू क्या है, प्लस इन्फिनिटी। इस फंक्शन की मिनिमम वैल्यू क्या है आप बता सकते हैं? इस फंक्शन की मिनिमम वैल्यू की अगर मैं बात करता हूं तो ये फंक्शन हमेशा जीरो से बड़ा होगा, जीरो से थोड़ा सा बड़ा जरूर होगा, ठीक है। तो जीरो पे क्या करेंगे आप, जीरो पे जैसा कि आपने इंटरवल्स पढ़ रखा है, जीरो पे ओपन इंटरवल ले लेंगे, zero to infinity. Y axis पे मैक्सिमम वैल्यू क्या ले रहा है फंक्शन, प्लस इन्फिनिटी। तो इस फंक्शन की रेंज क्या आ जाएगी, देखिए what will be the range of this function. इस फंक्शन की रेंज हो जाएगी जीरो से इन्फिनिटी एंड जीरो पे ओपन इंटरवल, इन्फिनिटी पे हमेशा हम ओपन लेते हैं, जीरो पे ओपन इंटरवल, ओके, यही इस फंक्शन की रेंज हो जाएगी। ओके, एक चीज और आप देख सकते हैं इस फंक्शन में, देखिए एक चीज आपने ऑब्जर्व करी होगी, देखिए जब मैं x की वैल्यू, देखिए x वन था तो फंक्शन की वैल्यू क्या आई, वन। जब आप x की वैल्यू इंक्रीज कर रहे हैं, वन से टू हुई, x की वैल्यू जब वन से टू हुई तो फंक्शन की वैल्यू पहले क्या थी, x इक्वल टू वन पे y equal to one. x equal to two के करस्पॉन्डिंग फंक्शन की वैल्यू क्या आई, वन बाय फोर, जो कि वन से कम है। तो मैं कह सकता हूं इनडायरेक्टली कि जब आपका ऐसे फंक्शन में जब आपका x इंक्रीज हो रहा है तो आपका y डिक्रीज हो रहा है। When your x is increasing then your y is decreasing. जब आपका x इंक्रीज हो रहा है तो फंक्शन की वैल्यू डिक्रीज हो रही है। वाइस वर्सा भी आप कह सकते हैं, as the value of the function increases the x, the x coordinate या एब्सिसा डिक्रीजेस। देखिए यहाँ पे देखिए, इस केस में देखिए ये फंक्शन पहले वैल्यू वन बाई फोर थी, अब वैल्यू वन है। तो इसके करस्पॉन्डिंग वन बाई फोर के करस्पॉन्डिंग जो x था माइनस टू था, वन के करस्पॉन्डिंग क्या है, माइनस वन। कौन सा बड़ा होता है इन दोनों में, ये वाला आप देख सकते हैं, as y increases x decreases. ऐसे फंक्शन को हम बोलते हैं डिक्रीजिंग फंक्शन। क्या बोला मैंने, डिक्रीजिंग फंक्शन।
Decreasing function. Decreasing function का क्या मतलब होता है? जैसे जैसे आप एक्स कोऑर्डिनेट इंक्रीज करते हैं फंक्शन की वैल्यू डिक्रीज होती है। या आप कह सकते हैं अगर फंक्शन की वैल्यू इंक्रीज हो रही है तो फंक्शन का जो भी एक्स कोऑर्डिनेट होगा वो डिक्रीज हो रहा होगा। इसका जैसे एग्जांपल की अगर मैं बात करता हूँ, मान लीजिए आप, आपको मान लीजिए आपको कॉलेज जाना है, एक दिन आप अपने कार से 80 की स्पीड से गए, आप एक घंटे में पहुँच गए। एक दिन आपने देखा कि थोड़ा ट्रैफिक जाम था, आप चाह रहे थे और आज और तेज ड्राइव करना, लेकिन आप 40 की स्पीड से ही गए, आपको दो घंटे लगे। तो जितनी आपकी स्पीड होगी उतना कम टाइम लगेगा, जितना आपकी स्पीड कम होगी उतना ज़्यादा टाइम लगेगा। तो आप कह सकते हैं स्पीड और speed and time are also they are they also behave like decreasing. इस केस में ये डिक्रीजिंग फंक्शन हो जाएगा। ओके, इनवर्स स्पीड और टाइम में इनवर्स रिलेशनशिप होता है, एक इंक्रीज होता है तो दूसरा डिक्रीज होता है। ओके,
Irrational functions. अगर मैं irrational फंक्शन के बारे में बोलूं कि irrational function, what are irrational functions, तो आप कह सकते हैं कि ऐसे एल्जेब्रिक फंक्शन जो Rational नहीं है उनको आप कहेंगे irrational. या अगर आपको प्रॉपरली डिफाइन करना है, इंडिपेंडेंटली आपको irrational function डिफाइन करना है without using the word rational, तो आप कह सकते हैं ऐसे एल्जेब्रिक फंक्शन जिनमें कि जो भी वेरिएबल इन्वॉल्व है, जो भी वेरिएबल इन्वॉल्व है उसकी पावर नॉन नेगेटिव नहीं हो, ओके, उनको मैं कहूंगा irrational फंक्शन। जैसे कि एग्जांपल देखिए, like y equal to y equal to x raise to power one by two x square x cube plus one, ये irrational फंक्शन होगा। और आप you can take infinite examples, आप ये ले लीजिए minus one plus one by x square plus x plus four, दोनों के दोनों ये irrational फंक्शन होंगे। क्यों होंगे? देखिए ये जो वेरिएबल है x, इसकी पावर ये होल नंबर नहीं है, इट इज अ फ्रैक्शन। और इस केस में ये जो पावर है ये एक इंटीजर है, नेगेटिव इंटीजर है। और Rational होने के लिए क्या होता है, पावर नॉन नेगेटिव इंटीजर होती है और coefficients जो होते हैं सारे के सारे रियल नंबर से बिलोंग करने चाहिए। ओके, तो ऐसे फंक्शन क्या हो जाएंगे, irrational फंक्शंस। ओके, अब देखिए जैसा कि हमने Rational फंक्शन में भी किया था, सारे के सारे Rational फंक्शंस का ग्राफ या डोमेन रेंज देखना पॉसिबल नहीं है। कुछ हमारे पास स्टैंडर्ड irrational फंक्शंस होते हैं जो कि आगे आने वाले चैप्टर्स में या आगे कॉमनली यूज्ड होते हैं, उन फंक्शंस को हम एक एक करके स्टडी करेंगे। लेट्स सी। देखिए फर्स्ट irrational फंक्शन जो हमारे पास है that is x equal to root x. देखते हैं इसको सेपरेटली। देखिए Y equal to, या तो आप कह लीजिए रूट एक्स, और या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, both are same, x raise to power one by okay. अब सबसे पहले जब भी आपको फंक्शन दिया होता है, सबसे पहले आप क्या करते हैं, वो पॉइंट्स देखते हैं जिन पॉइंट्स पे फंक्शन डिफाइन नहीं है, या मैं बोलूं कि x की वो वैल्यूज जिनके लिए फंक्शन डिफाइंड नहीं है, सबसे पहले उन पॉइंट्स को सेपरेट कर लीजिए। आप देख सकते हैं ये y equal to root x है और रूट में कभी भी x अगर रियल नंबर से बिलोंग कर रहा है तो रूट में कभी भी नेगेटिव नहीं आ सकता। तो जहां पे भी x नेगेटिव होगा, if x is less than zero then y will not be defined, y will not be defined. अब यहां पे मैंने लिखा y will not be defined, इसका क्या मतलब है? जब आपका x नेगेटिव होगा तो y, y जो है रियल नहीं आएगा, y की एक नॉन रियल वैल्यू आएगी। और ये जो हम डील कर रहे हैं सारा का सारा रियल नंबर्स में डील कर रहे हैं, इस वजह से मैंने लिखा y will not be defined if x is real, if x belongs to the set of real number. अगर x नेगेटिव आ जाता है तो y की एक नॉन रियल वैल्यू आएगी, या आप कह सकते हैं कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स वैल्यू आएगी y की। और जो चीज रियल होती है, जैसे कि नंबर लाइन है, नंबर लाइन में, नंबर लाइन में जो मैं पॉइंट्स प्लॉट कर रहा हूं, जैसे कि 0 1 2 3, ये सारे के सारे रियल पॉइंट्स हैं, रियल पॉइंट्स हैं, एग्जिस्ट कर रहे हैं, तभी मैं इनको प्लॉट कर पा रहा हूं और इन पॉइंट्स के करस्पॉन्डिंग आपको वैल्यू मिल रही है। जो चीज एग्जिस्ट ही नहीं कर रही उसको ना तो मैं प्लॉट कर सकता हूं, ना ही उस पॉइंट के करस्पॉन्डिंग मुझे कोई वैल्यू मिलेगी, और अगर मुझे वैल्यू ही नहीं मिली तो मैं ग्राफ नहीं बना सकता। ओके, तो x जहां पे नेगेटिव होगा ये फंक्शन डिफाइंड नहीं होगा। अब देखिए बाकी, और इसका ग्राफ बनाते हैं अगर हम, इसमें x इक्वल टू जीरो हो सकता है, हाँ जी, x इक्वल टू जीरो पे फंक्शन की वैल्यू क्या आ रही है, 0। x इक्वल टू 1 पे फंक्शन की वैल्यू 1, okay. x equal to, x equal to 4 पे फंक्शन की वैल्यू 2, ओके। x इक्वल टू 16 पे फंक्शन की क्या वैल्यू आ रही है, 4, ओके। इन चारों पॉइंट्स को हम, इन चारों पॉइंट्स को कार्टेशियन, कार्टेशियन प्लेन में प्लॉट करते हैं, फिर इसका ग्राफ बनाएंगे। देखिए, देखिए।
ये है आपका x axis, this is your y axis, zero zero point lie करेगा। ओके, उसके बाद अगर मैं x को वन ले लेता हूँ तो मेरे पास y की वैल्यू आती है वन, एक पॉइंट ये होगा। अब x को अगर आप फोर लेते हैं तो y की वैल्यू टू आती है, फंक्शन की वैल्यू टू आ जाती है। फोर कहीं यहाँ पे होगा, फोर पे फंक्शन की वैल्यू आ जाएगी आपकी टू। इसका ग्राफ समथिंग लाइक दिस, इसको मैं दूसरे कलर से बना देता हूँ। देखिए इस फंक्शन का जो ग्राफ होगा it will like this, like this. ये थोड़ा सा नीचे बन गया, बिल्कुल स्ट्रेट जाएगा ये, ऐसा ग्राफ होगा इस फंक्शन का। ओके, आप देख सकते हैं इस फंक्शन में अगर मैं डोमेन और रेंज की बात करता हूं इस फंक्शन के लिए, आप देख सकते हैं डोमेन निकालने के लिए हम क्या करते हैं, एक्स एक्सिस पे जो भी मिनिमम वैल्यू है, एक्स एक्सिस पे मिनिमम वैल्यू क्या आ रही है जीरो, और एक्स एक्सिस पे जो भी मैक्सिमम वैल्यू पॉसिबल है जो आपको दिख रही है प्लस इन्फिनिटी, इन दोनों वैल्यूज को आप एक इंटरवल के फॉर्म में लिख दीजिए, यही इस फंक्शन का डोमेन हो जाएगा। ओके, देखिए इस फंक्शन का डोमेन क्या आ जाएगा, जीरो टू इन्फिनिटी। इन्फिनिटी पे हमेशा ओपन होता है और जीरो ये वैल्यू ले सकता है, तो जीरो पे मैं क्लोज कर देता हूँ। अच्छा, अगर मैं इस फंक्शन के रेंज के बारे में बात करता हूं, आप देख सकते हैं रेंज के लिए मैंने क्या बताया था, वाई एक्सिस पे हम मिनिमम वैल्यू और वाई एक्सिस पे maximum value which the function can attain, हम देखते हैं उन दोनों पॉइंट्स को हम एक इंटरवल के फॉर्म में लिख देते हैं, वही फंक्शन का रेंज हो जाएगा। देख लीजिए, देखिए वाई एक्सिस पे मिनिमम वैल्यू जीरो, वाई एक्सिस पे maximum value which the function can take is plus infinity. अच्छा, ये ग्राफ आपको लग रहा होगा ऐसे जा रहा है, लेकिन ये ऊपर जाएगा ऐसे करके, ऐसे, इसके बाद भी इंक्रीज होगा ऐसे ऐसे, बीच में मतलब कांस्टेंट जैसा नहीं होगा, it will like this, this increasing increasing on. Okay, तो इस फंक्शन की रेंज क्या आ जाएगी, जीरो से infinity. Range of this function will be zero to infinity and closed at zero, infinity पे हमेशा ओपन ही होता है। अच्छा, जब हमने रैशनल फंक्शन डिस्कस किए थे तो उसमें हमने कुछ टर्म्स और यूज किए थे, जैसे कि इंक्रीजिंग फंक्शन, डिक्रीजिंग फंक्शन। अगर मैं इस फंक्शन के बारे में बात करता हूं, देखिए इसमें देखिए यहाँ पे x इक्वल टू जीरो पे फंक्शन की वैल्यू y इक्वल टू जीरो, अगर आप x इक्वल टू वन पे फंक्शन की वैल्यू y इक्वल टू वन, आप देख सकते हैं क्लियरली जैसे जैसे x इंक्रीज हो रहा है फंक्शन की वैल्यू भी इंक्रीज हो रही है। ओके, या अगर मैं वाइसी वर्सा बात करूं, देखिए अगर आप फंक्शन की वैल्यू डिक्रीज करते हैं तो इसके करस्पॉन्डिंग जो आपका x कोऑर्डिनेट है या आप कह सकते हैं एब्सिसा, वो भी डिक्रीज हो रहा है। तो ये फंक्शन कैसा होगा, it will be a increasing function. As x increases y also increases, और as y decreases x also decreases. तो ये कैसा फंक्शन है, increasing function, it's an increasing function.
अच्छा, रेशनल फंक्शन में हमने एक चीज और डिस्कस करी थी लास्ट क्लास में, that was even and odd. क्या ये इवन ऑड इसके लिए डिस्कस कर सकते हैं? नहीं कर सकते। क्यों? देखिए यहाँ पे इस फंक्शन में x हमेशा पॉजिटिव ही है। इवन ऑड के लिए हमको x की जगह माइनस एक्स, x को माइनस एक्स से रिप्लेस करना पड़ता है। इसमें माइनस एक्स के लिए फंक्शन डिफाइन ही नहीं है, सो इसको हम इवन ऑड के लिए चेक नहीं कर सकते। Okay, so I will say that this function is neither odd neither even nor even, neither even nor odd. Okay, actually हम यहाँ पे जैसे कि x इक्वल टू वन पे डिफाइंड नहीं है, x equal to minus one इसके डोमेन में ही नहीं है, तो हम इवन ऑड इसके लिए चेक नहीं कर सकते। Okay, let's see, let's see another function. देखिए ये जो फंक्शन है सेकंड फंक्शन, ये है y equal to y equal to x raise to power one by three. Okay, इस फंक्शन के बारे में अगर मैं बात करता हूं, सबसे पहले, सबसे पहले हम क्या करते हैं, ऐसे पॉइंट्स, ऐसे पॉइंट्स रिमूव कर लेते हैं, सेपरेट कर लेते हैं जिन पॉइंट्स पे फंक्शन डिफाइन नहीं है। इस केस में देखिए, इस केस में अगर आप x को नेगेटिव रखते हैं तब भी आपके, आपके पास वैल्यू आ जाएगी, फंक्शन डिफाइंड है इस केस में। देखिए अगर x आपका नेगेटिव हो जाता है, मान लीजिए x आपने रखा माइनस वन, उसके करस्पॉन्डिंग वैल्यू क्या आ रही है आपके पास, माइनस वन। ओके, x आप ले लीजिए माइनस एट, y क्या आ रहा है आपके पास, माइनस टू। इस केस में जब x मेरा नेगेटिव है तब भी फंक्शन डिफाइंड है, पॉजिटिव में तो डिफाइन होगा ही। अब देखिए दो पॉइंट्स आपको यहां से मिल गए। अब x इक्वल टू वन पे क्या वैल्यू आ रही है, y equal to one, and at x equal to minus one the function is attaining value minus one. इतने points, these, these points are enough to plot the graph. देखिए इन सारे पॉइंट्स को मैं कार्टेशियन प्लेन में मार्क कर देता हूं, फिर इसका ग्राफ करते हैं। देखिए ये आपके पास x axis and this is your y axis. देखिए ये जीरो, x इक्वल टू वन के करस्पॉन्डिंग जो वैल्यू आ रही है फंक्शन की दैट इज वन, तो वन वन पॉइंट हो गया। और x equal to y equal to minus one पे फंक्शन वैल्यू ले रहा है माइनस वन, एक पॉइंट ये हो जाएगा आपका, एक पॉइंट ये, एक पॉइंट ये। इसके बाद जब भी आप x equal to y equal to two पे इसकी वैल्यू क्या आ रही है फंक्शन की, x इक्वल टू एट पे टू वैल्यू ले रहा है और x इक्वल टू माइनस एट पे ये वैल्यू ले रहा है माइनस टू। इस फंक्शन का जो ग्राफ होगा, देखिए इस फंक्शन का जो ग्राफ होगा ऐसा होता है एक्चुअल में।
ऐसा। ओके, मैं अलग से बना देता हूं। देखिए इस फंक्शन का जो ग्राफ होता है इट लुक्स लाइक दिस, ऐसा। ये एक्स क्यूब का ग्राफ होता है, सॉरी इसका इनवर्स करेंगे तब आएगा, ऐसा होगा ग्राफ इसका। This is the graph of x cube. अच्छा, इसको मैं ऐसे ही रहने देता हूं। ये जो ग्राफ होता है ये होता है एक्स क्यूब का, x raise to power one by three का जो ग्राफ है, देखिए इसमें मैं एक चीज और बताऊंगा आपको। देखिए इसी में बना लेते हैं। देखिए x raise to power one by three का ग्राफ बनाने के लिए क्या करेंगे आप, एक लाइन ड्रॉ करते हैं y equal to x, y equal to x line ये है, हो गई। इस लाइन के अबाउट पूरे ग्राफ का अगर मैं रिफ्लेक्शन लेता हूं या मिरर इमेज कह लीजिए, तो जो ग्राफ आएगा वो इस फंक्शन का आता है। देखिए इसको मैं दूसरे पेन से दूसरे कलर से डिनोट कर देता हूं। देखिए ये जो ग्राफ आया ये वाला, ये और ये ग्राफ है किसका आपका, y equal to x raise to power one by three का। और ये जो ग्राफ है आपका, जो रेड से मैं डिनोट कर रहा हूं, this is the graph of y equal to x cube. Actual में ये दोनों के दोनों फंक्शन एक दूसरे के इनवर्स होते हैं, जैसा कि मैंने फंक्शंस में आपको बताया था, pre image and image, something like that. You can you can you can view it similar to something like that. Okay, अब देखिए इसके बाद अब इस फंक्शन में, इसी फंक्शन में अगर मैं आपसे बोलूं कि डोमेन क्या होगा इस फंक्शन का, जैसा कि मैंने आपको बताया था डोमेन क्या होता है, एक्स एक्सिस पे जो मिनिमम वैल्यू है आप उसको मार्क कर लीजिए, एक्स एक्सिस पे जो भी मैक्सिमम वैल्यू है which the function can take, इन दोनों पॉइंट्स को आप एक इंटरवल के फॉर्म में लिख दीजिए, यही डोमेन फॉर्म करेगी। ओके, देख लेते हैं, ये देखिए एक्स एक्सिस पे minimum value which the function can take, हमारा फंक्शन कौन सा है, ये जो ऑरेंज में है ये वाला है। एक्स एक्सिस पे मिनिमम वैल्यू आप देख सकते हैं माइनस इन्फिनिटी, एक्स एक्सिस पे मैक्सिमम वैल्यू ये आगे जा रहा है दैट इज प्लस इन्फिनिटी। इस फंक्शन का, इस फंक्शन का डोमेन क्या आ जाएगा, ऑल real numbers.
या तो या तो ऐसे लिख लीजिए माइनस इंफिनिटी टू इंफिनिटी और होल real numbers. ओके, अच्छा, अगर मैं, अगर मैं इस फंक्शन के रेंज की बात करता हूं तो रेंज में मैंने आपको क्या बताया था, y एक्सिस पे जो भी मिनिमम वैल्यू होगी और y एक्सिस पे जो भी मैक्सिमम वैल्यू है, इन दोनों वैल्यूज को आप एक इंटरवल के फॉर्म में लिख लीजिए, यही इस फंक्शन का रेंज हो जाएगा। ओके, देखिए y एक्सिस पे मिनिमम वैल्यू क्या है, माइनस इन्फिनिटी, और y एक्सिस पे maximum value which the function can take is plus infinity. So the range of this function will be from minus infinity to infinity, और you can say whole real numbers. Okay, range हो जाएगा इस फंक्शन का माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक, या आप कह सकते हैं पूरा का पूरा रियल नंबर का सेट। अच्छा अच्छा, इससे पहले जो हमने फंक्शंस करे थे उसमें हमने इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग देखा था, इवन और देखा था। अगर मैं इसमें बात करता हूं, देखिए ये देखिए वैल्यूज देख लेते हैं सबसे पहले। X equal to minus one पे फंक्शन की वैल्यू क्या थी, माइनस वन। जब आप x को इंक्रीज कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं y is also increasing, increasing. अब देखिए एक और वैल्यू ले लेते हैं, कोई पॉइंट ले लेते हैं। मान लीजिए x को आपने रख दिया माइनस सिक्सटी फोर, इसके करस्पॉन्डिंग y क्या आया आपका माइनस फोर। अगर आप x को माइनस ट्वेंटी सेवन रखते हैं, इसके करस्पॉन्डिंग फंक्शन की वैल्यू क्या आती है, माइनस थ्री। आप देख सकते हैं जब x डिक्रीज हो रहा है आपका फंक्शन की जो वैल्यू है ये भी आपकी डिक्रीज हो रही है, या आप वाइस वर्सा भी कह सकते हैं। As, as value of the function increases the x coordinate of the function also increase, ये आप कह सकते हैं एब्सिसा भी इंक्रीज हो रहा है। As, as, as x increases y is also increasing, so this function will be an increasing function. और इंक्रीजिंग फंक्शन को इस एरो से भी आप डिनोट कर सकते हैं। अगर आपको कहीं ऐसा, ऐसा, ऐसा कहीं लिखा मिल जाए, सपोज f is this, ये एरो, इसका क्या मतलब होता है, that f is an increasing function. Okay, इसका मतलब होता है f is increasing function, f is increasing function.
Okay, इसका मतलब होता है f is increasing function. Now we'll continue, we'll continue with piecewise defined functions.